भारत जोडो आंदोलन के बाद जो तीन चुनाब हुए उसमें कांगरेस की लुटिया डूब गई क्या इतनी बड़ी तफस्या कर ली इसलिए इन चक्रों मत पड़ो ठीक इतनी भी इतनी भी बबाद लंबी मत फेग दो कि बाद में लपेटना मुश्किल हो जाए एक बात आ जाही मुझे याद है नंति-ग्लमी जाई मैं मुझे नावाब याद है इनद्रा जी की समय में इन ही की कांग्रेसम्न दिया था एक शेरनी सो अझाल लगूर वाजपेई, चंद्रशेकर, मुलायम सिंग सबको लंगूर बता दिया था, क्या, बहुणा जाजीवन नाम, क्या, एक शिरनी, बाकि सब लंगूर, इनारा नहीं दिया था, तब धान नहीं आ था, कि देश में लोग तुन्त रहे, ओ मर्यादा है, और इसको भी समझना क्या आपने ने कहा था, Indra is India, India is Indra, कह था ना, आपने तो बाकी सब को किनारे कर दिया, भारत में भारत ही अपने उपर ले लिया, भार बोले, वो आओ माईक एलाल कौन मुकाबला करेगा, पोले, Indra is India, और India is भारत, क्या, इससे बड़ा कोई नारा दे सकता है माईक एलाल बाद में उनका टीके वरुवा का क्या हुआ वो छोड़ देजी विशे उनको इतिहास नहीं जा कि किस कूड़ेदान में फेका देवकांत वरुवा तब नहीं बास समझ में आई इंदार जी का वह भाशन नहीं से याद है कि वही टोन सब की होती है यह जब आप वहां बैठे होते हो मैं कहती हूँ यही उनका स्वर लगभग ऐसे ही था मैं कहती हूँ गरीबी हटाओ यह कहते हैं इंदीरा हटाओ फैसला आपका वो देश जो आभी कहर एते कौन मेरे खाल से मनोज यसने यार अतनाकरी जी किशिन कहा कि भाजपा देश कैसे हो सकती है और भाजपा त अब आपको इस बात है तकलीब भाजपाई यह क्लेम क्यों करते कि वो देश क्यों वह या इरोटी नहीं खाते है जैसा जिठानी आचरन करके बता गई वह इसलिए तो शारी दिवरानियां करेंगे नहीं बहुए आके शर्मानी चाहिए इंद्राजी को देवकांत पर्मुआ को पार्टी से निकाल देना चाहिए था जेल भेट देना चाहिए था कि तुमने इसी अभाद्रमात के से बोल दी कोई भारत माता का परियाय हो सकता है ब्रटर अफ इंडिया उनके लिए परियाप्त है इंद्राजी के लिए भारत की बहादूर बेटी ठीक है उनने का जैने हमी भारत माता है ऐसा तो अभी मोदी कहने पाए अभी बहां तक तो नहीं गए ना को तब आपको क्या आपति है कुरा करके जो आयो वहीं न भोगों के मैं यह कम एक बात कर दूंग्या कांग्रेश के लोगों ने नोटबंदी पर बड़ापति की थी मैं नेंहीं पता होगा और उसके करने के तरीके पर बड़ी आपत्ती की थी कहा था अंडेमोक्रेटिक बिहेवियर है यह प्राइम मिनिस्टर का किसी को नहीं बताया अब जो कांगरेस ने कहा वही बाकी छोटी रीजनल पार्टियां भी उतना उनने का हम रिसर्च क्यों करें जो कांगरेस करें उसी हम भी बोल दो वह जिश्च आप जाल लो का इंद्रा जी ने जब बैंकों का राष्ट्री करण की अतब और जब नोट बंदी की तब का जब बैंकों का राष्ट्री करण हुआ तो कैवनिट को बुला लिया गया का को तब तक सब इंद्रा जी आई नहीं थी किसी आपस में पूछ रहे क्या मसला क्या ह गाश फिर डा कि अंक का ाके इंद्रा जी ने कहा कि मैंने वैंकों के राष्ट्री करन का अदिश कर दिया क्या कि सब्सक्रांब से आप है से वाइन से रहे उवाइन रहे हैं और कहां से सीखेंगे भईया सब वही से सीखेंगे इसलिए कहते हैं घर में सास का आचरण पीडियों तक प्रमाण होता है गलत तो नहीं कहा है सास ने घर में कभी रोटी ने वनाई तो बहुत किस मूझ से कहेगी रोटी बनाओ क्या गांगरेश के साथ यह समझ जा है और एक बात ध्यान रख लीजिए क्या ममता जी ने का उससे आपकी नाराद्गी हो सकती है अखिलेश जी ने का उससे प्यों सकती है आप बड़ी पार तो सीजंड आदमी ममता जी थोड़े क्रोधी हैं जानते हैं जल्दी गुस्ता हो जाती है अकरेश यादव के पास अभी उतना तरवा तो नहीं है मान लेते हैं क्या मुलाइम सिंह नहीं हो लेकिन पावार साथ तो बहुत बुच्रुक आदमी है और दुनिया के सारे रंग अधिकांश राज ने चेत्री दलों के नेताओं से जब मैं बात करता हूं तो वो कहते हैं वह राब जी बाकी सब चलो एडिस्ट्मेंट हो भी सकता है लेकिन गांगरेश को वह बहुत वाला एटिटीट छोड़ना होगा यह क्या है बहुत वाला एटिटीट और बाइचा बक्त पर अगर आप जुकेगे नहीं एक द्रश्य मुझे याद है एसन सिंग की पाइटी का आंध्रम में एक रैली थी मोदी जी ने कितना अनुग्रह करके हाथ पकड़के चंद वाबू नाइडू को कुर्शिब बैठाला बाई जब राजनीत करनी है तो इतना ख्याल कर करना पड़ेगा चुनाव लड़नेक मतलब बिटिया का ब्याहा करना है रतनागर जी क्या हमारे विना कोई नहीं हो सकता ऐसा बोलने के बाद तो फिर जो घर में आवी राओगा वो भी चला जाएगा बापस रीजनल फोर्सस का बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं है चोविज में करांती हो जाए महमता बनेजी की सेथ पर क्या प्रक वो तो मुक्य मंतरी आई प्रधान मंतरी हो नहीं सकती अभी बात खाता है बताईए वेकिन आपका सब कुछ दाओं पर लगाए अगर इस बार भी कांग्रेस कुछ अच्छा नहीं कर पाईगी तो आपके लिए मुश्किल हो जाएगी अब आपके साथ जो कारिकरता है थोड़ा बहुत जो भी उसको रिटेन करना जैसे समाजवादी पार्टी के लिए 27 में चुनोटी होगी यूपी में अगर 27 में ये नहीं आए तो पिस दिल के कोड़े हजार हुए कोई यहां गे इया कोई वहां गेरा कहा मिलता आद्मी कारीकरता कब तक इंतिशार करें आज अधा का कारीकरता को सब्सादाइ नाइं माफ करिएगा वो एक टर्म वोटम तिन टर्म दे teor के कब तक देखेगा चालिस साल की उम्र में आपती जुड़ा 65 हो गया ना यह तो आप सरकार आने की स्थिति में हो तो ठीक है कुछ लाव हो उसको अनिता नहीं चलता और रहुल जी को एक इमत्हान तो पास करना ही होगा रतनाकर जी इस Об कुछ पुरा मानने की बात नहीं यह लोग इम्तहान नहीं पास किये हैं अभी तक, वो खुद को नेता मानते हैं, लोग उनको नेता अभी भी नहीं मानते हैं, वो तो मानते हैं अपने नेता, लेकिन लोग नहीं मानते हैं, इम्तहान तो देना होगा ना, इसलिए मैं कहता हूँ, हरी का नाम लेके, प्रभू का न लगता है कि वो ज़्यादा बड़ा रिस्क हो जाएगा सीधे युद्ध छेत्र में नहीं तो यह जो पांच राज्यों को चुनाब है इसमें राहुल जी से केम्पेन कर आई ये बढ़िया से क्या और इनके नतीजे से देख लिजिए कि राहुल जी कितना दूर तक जाने की स्थिति में है वहीं से पता लग जाएगा है ना लेकिन इम्तहां से बच के इंद्रा गांधी इसलिए बड़ी नेता थी मैं बार बार इंद्रा जी को कोट करता हूं चुकि वो हैड़ाउन करना जानती थी आग में कूद के लड़ना जानती थी ममता बनर जी इसलिए बड़ी नेता है छोटी लड़ाई लड़ी क्या जब आपके कांग्रेस के सारे लोग पश्चिम मंगाल में बिलुप्त हो गए तब भी ममता बहां लड़ी थी कांग्रेसियों को तो औरों को तो ने मारते थे भांपंती ममता को मारते थे ना ममता के शरीर से जो रक्त निकला वहां से चेतना आई इसलिए एक बार तो लड़ना होगा अड़ना होगा इमतहन देना होगा और देश के सामने रिपोर्ट कार लेके आना होगा धन्यवाद